एक आदमे एक लड़की को पैसो के लिए एक घटिया प्रपोजल देता है इसके बाद इनका प्लान से इसे चल रहा होता है पर इसमें एक बड़ा सा ट्विस्ट आता है आज के हमारी मूवी परफेक्ट प्रपोजल ये 2015 की क्राइम थ्रिलर मूवी है इस मूवी में जो ट्विस्ट आता है और इसके बाद जो जो सिच्टियेशन होती है ये बहुत ही सही है ये एक मिस्ट्री मूवी है तो इसके बाद में ज़्यादा बोलना कुछ गलत हो सकता है तो चलिए शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें मकाओ दिखाए जाता है कसीनो लाइफ, बार लाइफ ये सब हम देखते है इसके बाद हमें एक बार में जी यून जो हमारी मेन कैरेक्टर है ये बीर वेगरा सर्व करते होए दिखती है जब अपने फ्रेंड से बात करे होती है तो उसकी फ्रेंड उसे एक अड़राइजमेंट दिखाती है इस अड़राइजमेंट में लिखा होता है कि एक आदमी की केर करने के लिए एक सिंगल वूमन चाहिए और इंटर्वियू के बाद ही इसका फैसलाओ करेंगे कि उसे जॉब मिला है या नहीं इसकी फ्रेंड कहरे होती है कि इस इंटर्वियू का मिनिंग ही अलग है बुड़े आदमी को मजे करने है इसलिए उसे लड़की चाहिए इसमें पैसे भी बहुत सारे मिलने वाले होते है ये दोनों जब बात कर रहे होते है तब जीउन का पार्टनर वहात है जीउन का पार्टनर वाज जीउन इन दोनों ने मिलकर ये बार चलाया था ये दोनों profit बाट कर ये बार चलाने वाले थे पर दो-तीन महेने हो चुके है और उसके partner ने उसे कुछ भी profit वेगरा नहीं दिया उल्टा उस पर बहुत सारा करजा है उसके पीछे बीचे मेंस बातरों तक चली जाती है ये उसे कहती है कि जल से जल तुम मुझे मेरे पैसे दो ये कहता है कि इसके पास ये पैसे नहीं है पर आज जुवा खेलने के लिए जाने वाला है जुवा खेलेगा और इसे double पैसे हो दे सकता है इनके जो सब पैसे थे इसने जुवे में ही खर्च कर दिये है थोड़ी दर में जुवा पैसे लिए थे ये सब अब तुम्हें पैकर ने है वरना तुम्हारी लाइफ खत्र में हो सकती है जुवा अब बड़े प्रॉब्म में फस जाती है अब क्रेडिट्स रोल होते है और हमें दिखता है कि जुवा इंटर्व्यू के लिए जा रही है जो इंटर्व्यू उसकी फ्रेंडों से दिखा रही थी और मैं के क्यर करने के लिए उसी इंटर्व्यू में जा रही होती ह इंट्रव्यू लेने के लिए और एक मेंन क्यारेक्टर हमें इंट्रडियूस किया जाता है इसका नाम होता है संग संग उससे फिर कोरियन में बात करने लग जाता है मकाव में सब इंगलिज बोलते है और जी उन कोरियन बोल सकती है इसलिए इसका एक plus point होता है जोन के बारे में सब चीजे वो पूछता है जोन से पूछता है कि तो बारे मदर कहा रहे थी है जोन कहीती है कि जब मैं छोटी थी तो भी उनका car accident हो गया था संग को बहुत ही बुरा लगता है संग फिर जोब के बारे में समझाता है वो कहता है कि यह जोब मकाओ के सबसे बड़ी casino owner के लिए है जब हम इसके बारे में बात कर रहे है तो तुम्हें लग रहा होगा कि यह self made man है बहुत बड़ी बड़ी charities करता है और बहुत ही अच्छा आद्मी होगा पर यह बहुत ही घठिया आद्मी है यह egoistic सब लोगों पर जिर्णने वाला और किसी को भी कोई भी नहीं समझने वाला एक बहुत ही घठिया इंसान है इसके तुम्हें care करनी है यह इसका job होता है वो जिवन से बोचता है कि तुम्हें क्यों यह job लेना है जिवन कहती कि मेरी financial situation बहुत ही खराब चल रही है मेरे partner ने loan लिया था और मुझे वो pay करना है संग impressed हो जाता है वो कहता है कि तुम बहुत ही straight forward हो यह उसे person आता है जिवन कहती है क्या मुझे यह job मिल चुका है संग कहता है कि नहीं इसमें और भी कुछ चीज़े है संग फिर उसे एक location बदाता है एक hotel में मिलने वाले होते है उसे कहता है कि मैं तुम्हे प्रपोजल वहाँ समझाने वाला हूँ तो मैं सिर्फ यह प्रपोजल सुनने के लिए thousand dollars में दूँगा जब जीउन इविनिंग में अपने फ्रेंड से बात करती है तो उसकी फ्रेंड इंप्रेंस्ट हो जाती है वो कहती है इतने सारे पैसे सिर्फ इंटर्व्यू के लिए उसकी फ्रेंड कहती है कि अगर मुझे जवाब लगा तुम्हें कुछ भी करने के लिए रेडी हो सकती हो अब हम देखते हैं कि संग और जीउन की मीटिंग चल रही है संग फिर उसे सब कुछ समझाता है संग फिर कहता है कि मैं जो तुम्हें प्रपोजल देने माला हूँ अगर तुम्हें uncomfortable लगे तुम कभी भी उठकर जा सकती हो यह thousand dollars किसी को भी यह बात ना बताने के लिए है जिस old man की जीउन को care करने होती है इसका नाम होता है किम संग फिर कहता है किम की family एक accident में मर गई थी उसके बाद यह कभी भी घर ने गया है यह याट पर ही रहता है यह बहुत ही अकेला हो चुका था तो उसके सर्वन के साथ ही रहता है एक दिन उसे ऐसे ही याद आ गए वो जब यंग था तब एक लड़की के साथ इसने अनितिक संबन बनाए थे इसी वज़े से उसे एक लड़का भी था यही लड़का संग है जिउन को समझ में नहीं आ रहा होता यह कह का रहा है संग फिर कहता है कि किम के बारे मुझे सब कुछ पता है उसे किस तरह की लड़का पसन है किस तरह की चीज़े उसे करनी अच्छे लगती है किस तरह की बाते उसे अच्छे लगती है सब कुछ चीजे मुझे पता है संग को अब किम से बदला रेना है किम की जो सब प्रॉपर्टी है यह संग को नहीं देने वाला यह सब प्रॉपर्टी चारेटी में दे देने वाला है इसलिए संग इससे बदला रेना चाहता है संग कहता है कि तुम्हें इस से शादी करनी है अगर जियून किम से शादी कर लेगी तो सब प्रॉपर्टी जियून को जली जाएगी संग कहता है किम जब मर जाएगा तो 50-50 प्रॉपर्टी हम बाट लेंगे जियून को यह आईड़ा पसंद नहाथा फिर भी वो गुंडे तुम्हारे पीछे ही लगे रहेंगे तुम्हारे पेशों की प्रॉपर्बलम कोई भी स्वाल ने करने वाला जियून वहाँ से निकल जाती है जो वह अपने बिल्डिंग में आती है तो उसने रेंड भी नहीं दिया होता उसका landlord उसके पास आता है और उसका शोशन करने ही कोशिश करता है जियून अब संग का proposal एकसेप करने के लिए ready हो जाती है संग पहले जियून को शॉपिंग करवाने के लिए लेकर आता है उसका complete makeover करता है किम को किस तरह की ओरते पसन है उस तरह का उसे वो complete makeover देता है जियून अब याट पराती है उसे जब सब servants देखते हैं तो इन्हें बहुत ही beautiful लगती है किम जब वहाता है तब सब लोग डर कर side में हो जाते है किम जियून से पुछता है कि तुम late हो चुकी हो मुझे wait करवाना यह अच्छा एड़ा नहीं है जियून कहती है कि एक old lady थी उसकी में care कर रही थी अब मैंने ओ जॉब छोड़ दिया है और यहां आ चुकी हो किम कहता है या तुम्हें पता है कि मैं कितना बड़ा आदमी हूँ सारे casino सारे yards वगरा सब कुछ मैं own करता हो किसी old lady के लिए तुम मुझे wait नहीं करवा सकती है किम फिर उसे instruction देता है किम कहता है कि मैं city बजाओंगा मैं अगर city बजाता हो तुम्हें 2 minute में मेरे पास आ जाना है जिउन कहती है कि मेरे services के लिए तुम मुझे pay कर रहे हो तुम मुझे इस तरह से disrespect नहीं कर सकते है तुम्हें मुझे सही से treat करना है और ये जो city बगरा तुम कह रहे हो ये मैं नहीं करने वाली तुम मुझे मेरे नाम से पुकारोगे अगर कोई urgent काम है तुम मुझे call भी कर सकते हो संग ने जिउन को कहा होता है किम बहुत ही ideal है तुम उसे जितना तंग करोगी उतना ही उसका frustration बढ़ता जाएगा वो तुम्हें पैसे offer करने कोशिश करेगा और जब उसे पता चलेगा कि पैसो से तुम्हें वो बाई नहीं कर सकता तब वो तुम से शादी करने के कोशिश कर सकता है यहीं इनका plan होता है तो यही जिउन अब establish कर रही होती है इस याट की वेटर जिउन को सब जगा वेकर दिखाती है उसका room भी उसे दिखाती है जिउन को यह जगा बहुत ही पसन आती है रात में संग और जिउन दोनों deck पर मिलते संग कहता है तो हमारा first impression तो बहुत ही बढ़िया था जिउन भी डर रही थी पर फिर भी इसने अच्छा impression दिया है संग कहता है कि किम को हमेशा लगता था कि उसके पैसो के लिए सब और दे उसके पास होती है अब उन्हें इसके opposite prove करना है नेजदिन जिउन bathing suit में बात वगर लेती है किम उसे ही देख रहा होता है किम के पास जिउन आती है उसका blood pressure वगर सब को check करे होती है तब किम को एक cigarette चाहिए होती है डॉक्टर ने मना किया होता है तो जिउन भी अब मना करे होती है किम अब उसे 100 dollars की note देता है कहता है कि मुझे तुम cigarette दे दो और किसी को भी बताना मत जिउन कहती है कि मैं यह नहीं करने वाली है किम अपने एक box में से एक ruby diamond वारा necklace निकालता है वो उसे offer करता है जिउन कहती है कि यह बहुत ही beautiful है फिर भी यह offer एक accept नहीं कर सकती है अब किम इस वार बहुत ही चिर जाता है कहते है मैं पैसे पे करता हो मैं जो कहूंगा वो तुमें करना पड़ेगा मेरे खिलाफ अगर तुम जाओगी तुम्हारी life में hell बना दूँगा जिउन कहती है हो गया तुमारा और वहाँ से चली जाती है आत में हम देखते है कि जिउन ने अभी-भी जॉब लिया है तो इसकी welcome party चल रही होती है इस party में संग और जिउन को नाचने के लिए कहती है यह दोनों बहुत ही beautiful dance करते है जिउन कहती है कि हमारी story तो सिन्रेला जेसी है तुम अचानक मुझे बचाने के लिए आ गए सिर्फ hill तूटना ही मिसेंगे और यहाँ इस dance करते हुए इसकी hill भी तूट जाती है नेक्स राथ हम दहीते है किम और उसका captain यह दोनों Korean Chase खेल रहे होते है इस याट की waiter जब उसके पास आती है तो किम कहता है कि अब से तुम मुझे लिकर सव नहीं करोगे किम कहता है कि मुझे दारू के नाम पर पानी नहीं पिना है थोड़ी दिर में जीउन भी वहाती है और इनका game देखती है गेम देखकर इसे पता जा जाता है यह captain कीम को हरा सकता है captain को चाल पताती है और किम सचुन में हर भी जाता है किम इगोईस्टिक ही होता है तो उसे गुस्सा आ जाता है किम कहता है कि अगर तुम्हें सच मुझ में इतना game यह पता है तो तुम क्यों नहीं खेलती किम मजाग करता है कि आरते हमेशा purse, traces, इस तरह की चीजों के पीछे ही भागती है इन दोनों की bet लगती है अगर जिउन जीत गई तो किम से वो कुझरी मांग सकती है और अगर किम जीत कया तो जिउन को salary नहीं देने हाला game चलता है और जिउन इसमें जीत जाती है जीउन कीम को कहती है कि तुम्हारे room में piano है जो तुम कभी भी नहीं बचाते ये piano वो मांग लेती है इसा करने के लिए संग ने हैं उससे कहा होता है अब सब नोकर लोग सिरेस हो जाते और वहाँ से चले जाते थोड़ी देर में जीउन वेटर से पुछती है कि ऐसा क्या हो गया है ये वेटर कहती है कि किम अपनी family के लिए piano बचाता था उनका accident हो गया इसके बाद कभी भी उसने piano नहीं बचाया है जीउन को बहुत ही बुरा लगता है ये वेटर वर्णर करती है कि वो उसके दारों में पानी मिलाती थी ये किम को किसे पता था ये point आप ध्यान रखना ये movie के last में आपको पता चलेगा जीउन फिर किम के पास आती है और उसे sorry कहती है किम कहता है कि मुझे भी जादा पास में dwell नहीं करना चाहिए जीउन कहती है कि मैं ये सब कुछ समझ सकती हूँ उसकी मदर का भी accident हुआ था जब इस school में थी तभी इसके teacher ने उसे बताया था पुरे रास्ते भर इसे कुछ भी मालूम ही नहीं था इस सब से ये भी गुजर चुकी है किम कहता है कि इस तरह की बाती उसे पसंद नहीं है उसे वहाँ से निकल जाने के लिए किम के लिए जीउन को बहुत बुरा लगता है रात में संग जीउन से मिलता है जीउन उसे पूछती है तो ये मुझे पहले बता देना चाहिए था संग कहता है कि अगर मैं तुम्हें पहले पता देता तो अब जो natural effect आया है यह नहीं आ पाता जिए उनको कहता है तुम्हें emotional नहीं होना है हम जो कर रहे हैं यह strictly professional हमें रखना है यह जब बात कर रहे होते हैं तो याड का सरवंड यहां आ जाता है इने देख सकता है तो यह दोनों छूप जाते है एक दूसरे के पास आ जाते है संग इसे kiss करने वाला होता है पर अपने आपको यह रोक लेता है अब नेक्स दिन सुबह हम देखते है कि किम fishing कर रहा होता है fishing करते वक्त एक बड़ा सा fish उसके हाथ लगता है यह fish बहुत ही बड़ा होता है और इसकी वज़े से इसकी whale chair हीलने रग जाती है यह नीचे पानी में गिर सकता है पर फिर भी यह fish छोड़ने रहा होता जिम इशारे इशारे में एक सर्वंट को कहती है कि इसकी string ही तुम काट दो अब किम इस सर्वंट पर बहुत ही चीट जाता है वह खेता है कि अभी क्या भी जाओ और ओफिश लेकर आओ अगर तुम यह नहीं कर सकते तुम यह steak खाना पड़ेगा यह जो सर्वंट है यह पाकिस्तानी होता है और कोरियंस को लगता है कि पाकिस्तानी लोग steak नहीं खा सकते डारेक्टर को पता नहीं होगा एनिवे यह इसे steak खाने के लिए मजबूर करता है यह मुव में तो लेता है पर एक खानी रहा होता जून कहती है कि तुम यह गलत कर रहे हो यह सबब बन करतो किम इस वर बहुत ही चिर जाता है वो कहता है कि इस yard का owner में हूँ मेरे लिए कोई भी decision नहीं ले सकता मैं जो कहूंगा वह ही होगा यह बहुत ही चिर जाता है और सब कुछ खाना में गरा नीचे गिरा देता है जून को भी यहाँ से निकल जाने के लिए कहता है जून अब यह job छटकर घर आ जाती है संग और वो दोनों पास आ चुके थे इसकी भी उसे याद आती है संग राद में इसके पास आता है वो कहता है कि अब तुम्हें job पर फिर से वापस आ जाना चाहिए जून कहती है कि यह मैं नहीं कर सकती है संग उसे फिर से पैसों का लालज देता है जून कहती है कि इतने सारे पैसे है यह पता है मुझे पर अगर मैं उसे शादी करूँगी फिर भी और 10-12 साल जीएगा तब तक यह मेरी लाइफ हिल बना देगा इसके साथ मैं कभी भी नहीं जी सकती संग कहता है कि क्या तुम कह रही हो क्या उसे मार देना चाहिए जून कहती कि अगर वो मर गया तो यही सही होगा यह वो ओफर नहीं लेने वाली तो संग यहाँ से चला जाता है राद में कीम को बहुत ही बुरा लगता है कीम का जो कैप्टन होता है उसके अच्छी फ्रेंड के तरह होता है यह उसके साथ बहुत ही पहले से है यह कैप्टन कहता है कि मुझे आप अलग लग लग रहे हो जब आपकी फैमिली थी तब आप जिस तरह से थे उसी तरह से मुझे आजकल तुम लग रहे थे जिस तरह से आपकी वाइफ थी जो हमेशा से आपको सही रास्ता दिखाती थी कोई भी गलत चीजे करने से आपको गाइड करती थी उसी तरह से जियून थी जून ने कुछ भी गलत नहीं किया ये उसे समझा रहा होता है किम भी इस वार बहुत ही थौट देता है किम नेक्स दिन जून के पास आ जाता है जून को कहता है कि फिर से तुम याट पर वापस आ जाओ उसे इसके लिए वहाँ सारे पैसे देने वाला होता है जून कहती ही कि अगर फिर से तुमने पैसो की बात की तो वहाँ से वह चली जाएगी किम कहता है कि लाइफ में मैं रूतलेस था बिजनेस वेगरा सब कुछ समाल रहा था और मैं लोगों को पूश कर रहा था मुझे हमेशा से लगता था कि औरते मेरे पास सिर्फ मेरे पैसो के लिए आती है और तुम बहुत ही अलग हो इसलिए अब जून को मैरेज के लिए प्रोपोस करता है जून भी इसके लिए हाँ कर देती है और अब इनका मैरेज होने वाला है किम को जब संग ready कर रहा होता है तो संग एक कैसिनो के बारे में पोचता है वहाँ और एक नया मैनेजर लगने वाला होता है ये कैसिनो किम संग को नहीं देता तो उसकी एक सरवन को देता है किम को कहता है कि उसने तुमसे ज़्यादा मुझे सर्व किया है वो hard working भी है उसे नहीं लगता कि संग कुछ भी सही से समाल पाएगा वो कहता है कि तुम तुमारी मदर की तरह ही weak हो संग इस पर नाराज हो जाता है वो कहता है ये तुमारे पास हो ये तुमारे पैसों के लिए ही हो मेरी मदर तुमसे बहुत ही प्यार करती है जी उन की शादी हो जाती है रात में जब ये दोनों बात करे होते है तो कीम जी उन से कहता है कि अब सब रिपोर्टर्स तुमारे पीछे होंगे ये सब तुमें सिंड्रेला पुकार रहे है तुमारे उपर बहुत सारे आर्टिकल्स अब होंगे किम सिंडरेले के बारे में कहते हुए कहता है कि जब सिंडरेले का शूस तूट गया था और जब वो प्रींच से फिर से मिल नहीं पाती तब उसके पास दो आप्शन्स थे वो मीरर में देख सकती थी और जिस तरह से वो पिटी थी उसे याद कर सकती थी दूसरा option था कि उसकी stepmother के साथ जब वो रह रही थी वैसे वो अपने आपको दिखा सकती थी वो अपने आपको इस mirror में देखकर बदल सकती थी उसे जिस तरीकी का person बनना था उस तरीकी का person वो बन सकती थी यह इसकी choice थी जिउन कहती है कि क्या यह सच में possible है किम कहता है कि हाँ मेरी एक employee थी जो सरकस में काम करती थी उसने loyally मुझे serve किया और इसके बाद मैंने अब उसे कसिनो दे दिया है इसके बाद हम देखते है कि जब यह celebration खतम हो जाता है तब याड के डेक पर संग और जिउन मिलते है संग कहता है क्या तुम अब हमारी deal भूलतो नहीं जाओगी न जिउन कहती ही कि नहीं ऐसा नहीं करूंगी संग इसके पास आता है और इसे kiss करता है नेकस दिन सुबा जिउन उठती है और किम को देखती है तो किम मर गया होता है संग को पास बुला थी है और संग भी इस वर बिलियो नहीं कर पाता संग कहता है कि किम ने अपनी will change कर दी थी उसके मरने के बाद तुमें ही ये will मिलने वाली है पर अभी तक इसके official सब कुछ काम हो नहीं गया है ये जब समुन दर से city में पहुचेंगे इसके बाद ये सब काम वो कर सकता है संग जियून से कहता है कि जब तक ये official नहीं हो जाता तब तक हमें ऐसे pretend करना है कि अभी भी किम जिन्दा है किसी को भी अंदर मत आने देना जियून उस पर डर गई होती है यो नहीं कर सकती पर संग उसे motivate करता है और वहाँ से चला जाता है जियून अब किम को ready करती है किम बहुत ही बिमार है और किसी से विए बात नहीं करना चाता इस तरह से वो pretend कर रही होती है जब ये शेरप हो जाते है तो संग केता है कि अब तुम्हें किम को घर लेकर जाना है जियून केती कि ये कैसे possible है ये वो नहीं कर सकती संग केता है कि अगर तुमने इसे नहीं किया तो सब कुछ हमारा waste हो जाएगा तो तिन अवस की ही बात है तुम इसे घर लेकर जाओ सब formalities complete करकर मैं फिर से वापस आजाओंगा जियून फिर कीम को wheelchair में बेटा थी है और सब सरवन को believe करवा थी है कि ये बहुत ही जादा बीमार है और किसे से भी बात नहीं कर पाएगा जब एक घर पर आते है तो कीम की जो सरवन थी जो इसे बहुत ही loyal थी वो वहाँ होती है ये कहती है कीम को जो favorite है वो मैंने बनवाया है कीम हमेशा जब घर आता है तो तुरांट खाना खाता है जियून कहती है कि आज ऐसा नहीं होगा वो अपने room में ही खाना खाएगा सरवन कहती है कि ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ है जियून कहती है कि अब मैं इसकी wife बन चुकी हो जो भी होगा वो मेरी तरीके से होगा संग जियून के पास आता है जियून उसे फिर से बुच्छती है तो कीम कहता है कि अभी थोड़ा ही time लगने वाला है संग उसे कहता है किम की death कल रात ही हो चुकी थी अगर पुलिस ने autopsy की तो उन्हें पता चल सकता है कि किम की death अभी नहीं हुई है हमें अब इस autopsy को जलावा देना है इसलिए हो कहता है कि food अब तुम मंगवा लो एक ट्यूब वो जियोन को देता है और कहता है कि इस ट्यूब से तुम इसे खाना खिलवाओ किम ने खाना खाया था तो इससे फ्रूव हो सकता है कि वो अभी तक जिन्दा था जियोन तो पहली मना ही कर रही हो थी है पर संग उसे convince करकर वहाँ से चला जाता है इस सर्वंट फिर डर जाती है और अंदर नहीं आती थोड़ी देर में हम देखते हैं कि घर में एक आदमी आता है जियोन दरवाजा खोलती हो और कहती है क्या तुम autopsy करने वाले हो यह कहतना है कि नहीं मैं पुलीस वाला हूँ यहां कुछ तो कटबर चल रही है यह मुझे पता है यह डेड बॉड़ी अंदर देखकर अब जियोन को अरेस्ट कर लेता है जियोन के उपर डारेक्ली मर्डर का इल्साम वो लगा रहे होते है जियोन के बात्रों में उन्हें ट्यूब्स वेगरा मिली थी यानि किम पहली मर चुका था सब सर्वन्ट से भी इन्होंने पूछा है जिनसे पता चल चुका है कि जियोन ये कवर अप कर रही थी जियोन बहुत ही डर जाती है क्योंकि इस पर सिरेज चार्चे सब लग सकते है जियोन अब डर जाती है ये सब कुछ सच-चच बता देती है ये कहती है कि संग और मेरा ये प्लान था संग विल चेंज करकर आने वाला था और मैं दब तक इस बाड़ी का खैल रगने वाली थी पर फिर भी ये मर्डर मैंने नहीं किया है संग को डरेट्टू बुलवाता है जिउन कहती है कि सब कुछ सच अब तुम इने बता दो संग कहता है कि तुम जो बोल रही हो कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा जिउन बहुत डिस्टब हो जाती है और वही गिर जाती है इसे हॉस्पिटल में एड्मिट किया जाता है वह उसे संग मिलने के लिए आता है संग उसे कहता है कि दो विल वात थे ही नहीं जो पहली विल थी यही ओरिजिनल विल थी इसमें लिखा हुआ था कि किम अगर मर गया तो सब प्रॉपर्टी चैरिटी को चले जाएगी पर अगर इसने शादी की तो उसकी वाइफ को सब प्रॉपर्टी मिलने वाली है जून कहती है कि फिर तुमने ऐसा सब कुछ क्यों किया संग कहता है कि सब प्रॉपर्टी तुमारे नाम पर है पर तुमने अब murder किया है तो यह property तुम्हें नहीं मिलेगी किम का नया predecessor मैं ही हूँ सब property अब संग को मिलने वाली है संग कहता है कि सालों से में इसका planning कर रहा था और 50% में तुम्हें कैसे दे सकता हो पास मैं उने देखा था कि जिउन याठ छोड़ कर घर पर आ गई थी जब संग उसे मिलने के लिए आये था तो जिउन बोली थी किम अगर मर गया तो अच्छा होगा यह सब संग ने record कर लिया था यह पुलिस को दे देता है अब जिउन के खिलाफ सही से evidence मिल चुका है तो वो जेल में उसे रख देते है जिउन से मिलने के लिए जो घर पर काम करने वाली सर्वंट थी वो मिलने के लिए आती है जिउन इसे कहती है कि यह जो सब हो रहा है यह सब गलत है मैंने कुछ भी नहीं किया है यह सर्वंट इस पर believe नहीं कर रही होती है जिउन के थी है कि अब truthful होना यही मेरे पास एक option है जैसे सिंड्रेला ने decide किया था कि उसे क्या बनना है इसी तरह से अब मुझे decide करना है यह जो सर्वंट थी इसको किम सिंड्रेला बुलाया करता था इसे लिए यह सर्वंट अब इस पर believe करने लग जाती है जिउन कहती है कि मुझे किम की funeral पर लेकर जाओ वहाँ पर किम की याड़ पर काम करने वाले जो भी सब सर्वंट है यह सब available है इसे बात करकर murder किस ने किया है यह figure out कर सकती है सर्वंट भी अब इस पर believe करने लग जाती है एक बड़ा सा lawyer बुलाती है और जिउन को किम की funeral पर लेकर जाती है इस funeral पर क्याट के वेट्रेस से जिउन मिलती है यह वेट्रेस उसे कहती है कि मैंने कभी believe नहीं किया कि तुम यह कर सकती हो मैं तुम पर 100% believe करती हो यह इसे एक bag देती है यह कहती है किम ने तुम्हारे बहुत सारे photos ले थे यह सब इस bag में होते है किम का एक कुता भी था यह इस वेट्रेस के पास है यह वेट्रेस कहती है कि इस कुत्य का क्या करना है यह मुझे समझ में ने आ रहा जुन कुछ भी नहीं कहती और वहां से निकल जाती है इस funeral पर पाकिस्तानी सरवन संग से मिलता है यह कहता है कि याड पर कुछ गडबड था इसके लिए इसके पास कुछ evidence है संग इसे बात करना चाता है संग इसे बात करने के लिए गारे में बिठाता है उसे मार ढलता है जंगल में जाकर इसकी body वो गार्ड रहा होता है जुन इस funeral से भाग रही होती है तो पुलिस इसे पकड़ लेते है जब पुलिस के कार में होती है तो सब photograph देख रही होती है यह photograph देखकर इसे अजीब लगते है यह अब दिमाग चला थी है वो इसे पता चलता है कि कुट्टे के उपर एक clip थी इस clip में camera हो सकता है और इसी camera से photograph ले गए थे अगर यह कुट्टा इसे मिल गया और यह clips वो अजीब कर पाए तो innocent है यह पता चल जाएगा हमने movie के first में देखा है यह वेट्रेस दारों में water mix कर रही थी यह किम को पता चल गया था किम को एक कैसे पता है यह उसे मालूम नहीं है अब हमें पता चल चुका है कि जो dog था यहामेचा सब पर surveillance रखता था किम ने इस कैमेरे की वीडियो टेप में ही यह सब देखा था जीउन पुलिस से फोटोग्राफ्स मांगती है पुलिस से दे नहीं रहे होते गाड़ी जलाने वाले ड्राइवर को धक्का लग जाता है और यह इंजोर हो जाता है इसी वज़े से इस गाड़े का एक्सिडन्ट हो जाता है जीउन वहाँ से भाग थी है और एक गाड़ी चुरा लेती है यह वेट्रेस को कॉल लेगा थी है और कहती है कि तुम कुत्ता लेकर याट पर आजाना संग भी इसी याट पर आया हुआ होता है यह वेट्रेस अपने बॉइफरेंड के साथ इस याट पर आया हुए होती है संग जब इन दोनों को देखता है तो इसके बॉइफरेंड को मार देता है एक कुत्ता लेकर वहाँ से भाग रही होती है तो जीउन वहाँ आ जाती है जिए ने कुटा लेती है और इसी याठ में छिप जाती है पकड लेता है उसका गड़ा दबारा होता है तभी वेट्रेज एक बड़ी सी चीज लेती है और संक के सर में डाल देती है संक यही पेवोश हो जाता है जो कुत्ते की किलीव में कैमेरा था इससे साफ साफ दीखाई देता है कि किम को संग ने ही मार दिया था अब पुलिस के पास सही से एविडन्स मिल चुका है तो जीवन अफरी हो चुकी है किम की प्रपर्टे उसे मिलने वाली थी अब उसे मिल जाती है संग जेल में जेल में जेल में जेल में जेल में संग से मिलने के लिए आती है संग कहता है कि जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तब केसे सिच्वेशन थी तुम्हें कुछ भी पता नहीं था अब जेल में बहुत ही पावरफुल बन चुकी है संग कहता है कि तुम अपने आपको भी इतना औरेस्ट मत समझो तुम्हारे माइन में भी ये खयाल आया था कि उसे मार देना चाहिए जीउन वहाँ से जा रहे हुती है तो संग कहता है कि हमेशा तुम एक चीज याद रखना तुम्हें ये जो सब मिला है ये मेरी वज़े से ही मिला है जीउन इस पर हसती है और यहाँ से चली जाती है इसका मतलब है संग अगर किम को नहीं मारता तो ये उसे मार ही देती है यही मूवे एंड हो जाती है